इस मुकाबले को लेकर दोनों टीम में पूरी तरह से तैयार हो चुकी है जहाँ पर दोनों टीमों में दमदार खिलाडियों को मुका मिला है तो वहीं पर मुंबई इंडेंस की टीम में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा तो दोस्तों इस विडियो में आपको बताएंगे कि आखिरकार क्या रणनीती दोनों टीमों की रहेगी साथ ही हम आपको बताएंगे कि यहाँ पर कौन से बड़े बदला होने जा रहे हैं इसके साथ ही इस मुकाबले से जूड़ी तमाम जानकारी आपको इस विडियो में मिलेगी तो दोस्तों इस जानने के लिए बनने रहे इस विडियो के आखिर तक और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो आई पेल से जूड़ी हर एक लिटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके बेला इकिन जरूर दबा ले हो और साथ ही साथ हैं इस विडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दे अगर आप भी चा की टीम आट सीबे के खिलाब हार का सामना करके चन्नाई सूपर किंग्स की टीम के आमने सामने होने जारी हैं यानि कि यहाँ पर चन्नाई सूपर किंग्स की टीम ने अपने दो मुकाबलों में से एक मुकाबला जीता हैं तो वहीं पर मुंबर इंडेंस की टीम ने अपना एक मुकाबला खेला है और एक ही मुकाबला गवा दिया है तो ऐसे में यहाँ पर दूसरी बार चैन्नाई सूपर किंग्स की टीम के आमने सामने होगी तो यहाँ पर देखना दिल्चस्प होगा कि दो दमदार टीमों के भी जब यह मुकाबला होगा तो कौन सी टीम यहाँ प दिखेंगे तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें यहां पर दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 के बारे में तो सबसे पहले मुंबई इंडेंस की टीम की हम बात करें तो इस टीम की तरफ से पारी की सुरुआत करेंगे काप्तान हीट मैं रोइद सर्मा के साथ है इसान किसन तो पर नमबर 3 पर Jaemran Green उतरेंगे नमबर 4 पर सुर्यकुमार यदव को मौका मिलेगा नमबर 5 पर तिल्यक वर्मा उतरेंगे तो नमबर 6 पर नेहाल वेद्रा हमें खेलते वोए दिखेंगे नमबर 7 पर टीम डेविड तो नमबर 8 पर रितिक सोकिन वहीं नमबर नो पर अरसद खान उतरेंगे नमबर दस पर हमें खेलते वे दिखेंगे जोपरा आश्चर तो नमबर ग्यारा पर जैसन बेहरन डॉप को मौका मिलेगा तो वही पर इनफेक्ट प्लेयर के रूप में पियूस चावला को भी सामिल किया जाएगा दूसरी तरफ चन्ने सूपर किंग्स की टीम की तरफ से फारी की सरुवाद करेंगे रुतुराज का एकवाड ये साथ डेविन कोन्वे जहां पर रितुराज का एकवाड हालिया प्रपॉमेंस कापी संधार फॉम में कर रे हैं और इस मुकाबले में भी टीम को बहतरिंगे नमबर तीन पर सीवं मेहंदर सिंग दोनी हमें खेलते वे दिखेंगे नमबर नो पर मिचेल सेंटनर तो नमबर दस पर दिपक चहार और नमबर ग्यारा पर राजवर्दन हेंकर केकर को मौका मिलेगा यानि कि आपर देखे तो कापी सांदार किलाडियों को मौका मिला है तो वहीं पर इनफेक्ट मुकाबले के सुरू होने के समय की हम बात करें तो यह मुकाबला सुरू होगा भारते समानुसार साम के साथ बचकर 30 मिनट पर जिसे आप लाइव देख पाएंगे चिवो सिनेमा पर इसके साथ इस्टार स्पोर्ट के नेटवर्क पर भी तो दोस्तु क्या लगता है आपके हिसाब से कौन सी टीम सांदर जी दर्च करेगी विनिंग परसेंट आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करेता निवाद दोस्तु